हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास। आज हम देखेंगे 2 जुलाई के इंपॉर्टेंट Current Affairs और इस तरह के और वीडियोस पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। और ये जो करंट अफेयर है, जैसा मैं आपको बताता हूँ, एग्जाम रिलेवेंट करंट अफेयर है, कुछ भी फालतू की न्यूज़ नहीं है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल के फाइल सेक्शन में आप जाएंगे, आपको सारे पीडीएफ अभी तक के जो हैं वो मिल जाएंगे। और ये पूरा जो प्लेलिस्ट है इसका बना रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। स्टार्ट करते हैं। कल एक सवाल मैंने आपसे पूछा था और इनके जवाब जो है दो बच्चों ने दिए हैं। और आप एक और मतलब दो सवाल पूछे थे, तो एक सवाल ये जो पूछा था कि क्या नेफ्ट सिस्टम जो है उसको यूज किया जा सकता है ऐसे व्यक्तियों के द्वारा जिनका बैंक अकाउंट नहीं है। तो इसका जवाब क्या है? तो इसका सही जवाब है यस, यूज किया जा सकता है बट लिमिटेड कैपेसिटी में, लेकिन यूज कर सकते हैं। आपके पास बैंक अकाउंट नहीं, आपको नेफ्ट करना है किसी व्यक्ति को, तो आप बैंक में जा करके यूज़ कर सकते हैं, नेफ्ट सिस्टम से पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। बस आपको कुछ आपको डिटेल्स अपनी फर्दर वहाँ पे प्रोड्यूस करनी पड़ेगी। और इसमें एक लिमिट है कि आप पचास हज़ार रुपये तक का ही जो कैश है वो ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कैप रखी गई है। तो इसलिए कह रहा हूँ लिमिटेड कैपेसिटी में आप नेफ्ट का प्रयोग कर सकते हैं। तो इसका जवाब देखिए यहाँ पे बच्चे ने दिया है डिटेल में, आप इसे पढ़ भी सकते हैं। एक और सवाल पूछा था जिसका जवाब अभी हम आज के इस वीडियो में हम देखेंगे। तो आज के सवाल से स्टार्ट करते हैं। लिखा हुआ है in collaboration with Bank for International Settlement, BIS के नाम से इनको जानते हैं हम, और इंडिया की जो rbi है उसने जो है कोलेबोरेशन किया है कितनी आसियान कंट्रीज़ के लिए, किसके लिए? Project Nexus के लिए। याद रखिएगा ये नेक्सस जो प्रोजेक्ट है उसके लिए rbi, BIS और आसियान जो कंट्रीज़ हैं उनकी चार जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने मिलकर के इस Project Nexus के लिए साइन अप किया हुआ है, मतलब साथ में आ रहे हैं। अब ये Project Nexus क्या है? तो Project Nexus जाहिर सी बात है बैंक से रिलेटेड है। तो लिखा हुआ है कि it is a multilateral international initiative to enable retail cross border payment. तो आप शॉर्ट में याद रख सकते हैं कि क्रॉस बॉर्डर पेमेंट को और सुगम बनाने के लिए rbi ने ये चार आसियान देश जो हैं, कौन-कौन से देश हैं? मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर, थाईलैंड। तो इन चार देशों के साथ ये एग्रीमेंट ये हो रहा है या फिर साथ में मिलकर के काम कर रहे हैं। ये जो Project Nexus है ये कब लाइव जाएगा, प्लेटफॉर्म कब लाइव होने की उम्मीद है? 2026, 2026 में लाइव हो जाएगा। इसके बाद क्या होगा कि इंडिया से बैठे बैठे या फिर इन चारों देशों से बैठे बैठे जो क्रॉस बॉर्डर पेमेंट है बहुत आसानी से की जा सकेगी। सिर्फ आप इंडिया से भेज नहीं पाएंगे पैसा, आसानी से वहाँ से मंगा भी पाएंगे। थोड़ा कॉस्ट इफेक्टिव होगा। मतलब कॉस्ट इफेक्टिव कहने का मतलब जब भी आप पैसा ट्रांसफ़र करते हैं तो कुछ ना कुछ ट्रांजेक्शन के चार्जेस कटते हैं, तो वो अगर कम हो जाएं तो पैसा ट्रांसफ़र करना कॉस्ट इफेक्टिव ऐसा माना जाता है। और आप अगर घर बैठे ही कर पाएँ तो और भी ज़्यादा अच्छा है, कहीं जाना नहीं पड़ रहा है कि आपको सौ रुपये ट्रांसफ़र करने के लिए पचास रुपये खर्चा करना पड़ रहा है ट्रांसपोर्ट पे, तो ये सब कॉस्ट इफेक्टिव में आते हैं, तो ये याद रखिए। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आसियान कंट्रीज़ के बारे में अगर हम समझें तो इसकी फुल फॉर्म है the Association of South East Asian Nations, और इसको फॉर्म किया गया था 8 अगस्त 1967 को।
इसमें अगर बात करें तो टोटल टेन कंट्रीज़ हैं। इंडिया जो है इसका मेंबर नहीं है। टेन कंट्रीज़ में आप देख सकते हैं सारी कंट्रीज़ हैं। इंडिया कौन-कौन से प्रमुख ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिसका हिस्सा है, तो अगर एशिया से रिलेटेड देखें तो सार्क है, या फिर अगर वर्ल्ड से रिलेटेड देखें तो क्या है, ब्रिक्स है। तो इस सब में इंडिया मेंबर है, इसमें नहीं है। आगे बढ़ते हैं, लिखा गया है कि सी आई आई, ये सी आई आई है, ध्यान रखिएगा, सी सेकंड नहीं है। इसने साइन अप किया है एम ओ यू किसके साथ, to provide digital skilling to youth in sectors other than information technology. कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अलावा जो यहाँ पे डिजिटल कौशल है उसको प्रदान करने के लिए जो युवा हैं उनको डिजिटल स्किल करने के लिए सी आई आई ने एम ओ you sign किया है नैसकॉम के साथ। डी वाला ऑप्शन क्या है इसका करेक्ट है। अब बस इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, एक तो ये कि सी आई आई ने किसके साथ टाई अप किया है वो इम्पोर्टेंट है, और दूसरी चीज़ इन दोनों की फुल फॉर्म एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो सी आई आई की फुल फॉर्म है the confederation of Indian industries और नैसकॉम की फुल फॉर्म है national association of software and services companies. तो ये इसकी नैसकॉम की फुल फॉर्म है, याद रखिए। अगले सवाल पे चलते हैं। लिखा हुआ है dash has successfully developed and certified a new explosive with lethality of 2.01 times greater than standard TNT। ये न्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडिया के डिफेंस से रिलेटेड ये न्यूज है आ रही है, और इस तरह की जो कैपेबिलिटीज़ हैं इंडिया ने डेवलप करी हैं, और ये मतलब इंडिया की तरफ से ऐसा कहा जा रहा है, क्लेम किया जा रहा है कि दुनिया का सबसे पावरफुल नॉन न्यूक्लियर ये कह सकते हैं कि बम है जो कि विकसित हुआ है, नॉन न्यूक्लियर है, मतलब सबसे पावरफुल न्यूक्लियर बम्स होते हैं, लेकिन नॉन न्यूक्लियर बम्स की अगर बात करें तो उसके लिहाज से इसको, इसका जो सही जवाब है ये क्या है, इंडियन आर्मी। इंडियन आर्मी ने डेवलप नहीं किया है, ये ऐसी हेडिंग लिखी हुई है, इंडियन आर्मी ने इसको सर्टिफाई किया हुआ है कि या हो सकता है इंडियन आर्मी ने डेवलप करवाया हो, लेकिन इंडियन आर्मी ने खुद डेवलप नहीं किया है। इंडियन आर्मी ने इसको टेस्ट किया है और इसको सर्टिफाई किया है कि हाँ इसकी मारक क्षमता कितनी है। तो यहाँ पे देखिए लिखा है lethality of 2.01 times greater than standard TNT, मतलब जो स्टैंडर्ड टीएनटी होता है उसकी जो लीथैलिटी होती है उस, या कह सकते हैं जो घातकता होती है, उसको एक स्टैंडर्ड रखा जाता है जिसके आधार पे हम जो नॉन न्यूक्लियर वाले बम्स होते हैं उनको देखते हैं कि ये T N, standard T N T से कितना ज़्यादा विनाश कर सकता है ऐसे। तो उस अगर स्टैंडर्ड पे, मतलब इंडिया में नहीं पूरी दुनिया में ऐसा होता है, तो उस स्टैंडर्ड पे ये जो बम है ये उसका दो गुना ज़्यादा पावरफुल है। वैसे अगर देखा जाए कि वर्तमान समय में जो वॉरहेड्स होते हैं, नॉन न्यूक्लियर वॉरहेड्स होते हैं, आर्टिलरीज होती हैं या बम होते हैं, उनकी जो मारक क्षमता होती है 1.25 टू 1.5 जो स्टैंडर्ड टीएनटी है वो उतनी होती है, मतलब वो एक सवा या डेढ़ गुना ज़्यादा होते हैं, लेकिन ये तो 2.01 टाइम्स ज़्यादा क्षमता रखने वाला है। ऐसा इसीलिए इसको कहा जा रहा है कि दुनिया का सबसे पावरफुल नॉन न्यूक्लियर जो बम है वो इंडिया ने बनाया है, या एक्सप्लोसिव है जो इंडिया ने बनाया है। अब इसका प्रयोग भी आर्टिलरीज, बम्स या जो भी एक्सप्लोसिव इस तरह के डिवाइसेस बनेंगे उसमें होगा। तो आप समझेंगे कि जो जो नॉर्मल अभी तक आर्टिलरी थी, अब उसका उसकी जगह पे अगर इसका प्रयोग किया जाएगा तो उसकी मारक क्षमता कितनी ज़्यादा बढ़ जाएगी। अगर हम बात करें इसका नाम क्या रखा गया है तो ये है SEBEX 2 नाम से। इसको डेवलप किसने किया है? इकोनॉमिक एक्सप्लोसिव लिमिटेड, जो कि एक सब्सिडरी है, नागपुर बेस्ड ये इंडियन इंडस्ट्री है, सोलार इंडस्ट्री। इसको लेकर के मैंने पिछले भी करंट अफेयर में एक बात आपको बताई थी, अगर आपको याद है तो आप बताइएगा, कुछ ड्रोन वगैरह को लेकर के था। अगर हम बात करें, लिखा हुआ है it could significantly enhance the effectiveness of various munition without increasing weight, कि वेट को बिना बढ़ाए जो बहुत सारे म्यूनेशन हैं उनकी जो क्षमता है, घातक क्षमता है, उसको बढ़ा देगा। अगर हम दुनिया की बात करें तो चाइना ने बहुत साल पहले ही एक सी एल ट्वेंटी नाम से इसी तरह का एक नॉन न्यूक्लियर जो बम है उसको टेस्ट किया था और कहा था कि इसकी मारक क्षमता टेन टाइम्स ज़्यादा है। तो अगर उस हिसाब से देखा जाए तो बहुत ही कम क्षमता का हमारे पास है अभी, लेकिन ये अच्छी बात है। लेकिन चाइना के ऊपर फिर वही चीज़ है ना कि कोई दुनिया विश्वास भी नहीं करता, किसी ने इसको सर्टिफाई नहीं किया कि हाँ आप सही कह रहे हो। और चाइना ने ये भी इसमें ये बताया था कि जैसे ये SEBEX 2 है तो ये मास प्रोडक्शन इसका किया जाएगा, टेस्ट हो गया, मास प्रोडक्शन हो जाएगा तो मारक क्षमता बढ़ जाएगी। लेकिन सी एल ट्वेंटी के लिए क्या कहा गया चाइना ने कि हम टेन टाइम्स ये ज़्यादा लीथल तो है, लेकिन हम इसका मास प्रोडक्शन नहीं कर सकते, हम इसको लिमिटेड प्रोडक्शन ही इसका हम कर सकते हैं ड्यू टू वेरियस रीजंस। तो इस वजह से इसका कुछ अभी वैसे हम कह नहीं सकते कि इसका कुछ ज़्यादा औचित्य भी है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है चार्टर्ड अकाउंटेंट्स डे को सेलिब्रेट किया गया एक जुलाई को अलॉन्ग विथ डैश। दो ऐसे प्रोफेशनल डेज हैं जो एक साथ ही आते हैं, दोनों नेशनल डेज हैं, इंटरनेशनल नेशनल डेज हैं। तो ये सेलिब्रेट किया गया नेशनल डॉक्टर्स डे के साथ। तो जो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स डे है ये तो आई सी ए आई जो चार्टर्ड या सी ए की संस्था है उसकी स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है एक जुलाई को। और जो नेशनल डॉक्टर्स डे है ये पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्यमंत्री थे डॉक्टर बिधन, उनके जो उपलब्धियाँ थी या फिर जो उनकी समाज सेवा थी, वो डॉक्टर थे, उसके कमोमरेशन में उनकी जन्म और डेथ एनिवर्सरी के रूप में एक जुलाई को मनाया जाता है। तो ए वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, लिखा हुआ है dash celebrates Hul Diwas to remember sacrifice of tribal leaders सिद्धू कान्हू, चंद भैरव एंड फूलो झानो। तो मतलब ये ट्राइबल लीडर्स थे या कह सकते हैं फ्रीडम फाइटर्स थे। तो इनके सेक्रीफाइस को याद करने के लिए कौन से राज्य में हूल दिवस मनाया जाता है? ये इंपॉर्टेंट क्यों हुआ, इसको लेकर के थोड़ा सा न्यूज़ बनी थी इस बार, प्रधानमंत्री वगैरह ने भी इसको ट्वीट किया था, पीआईबी में भी आई थी, इस वजह से बता रहा हूँ मैं। इसका सही जवाब है झारखंड, बी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है। ये जो यहाँ पे से, मतलब ये जो सेलिब्रेट किया जाता है ये हूल क्रांति दिवस के तौर पे सेलिब्रेट किया जाता है झारखंड में। और ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? 30 जून को, हर साल 30 जून को। और किस लिए? तो बताया जा रहा है कि इंडिपेंडेंस मूवमेंट हुई थी 1855 में, मतलब जो ट्राइबल लीडर्स थे उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ विद्रोह कर दिया था, इंडिपेंडेंस मूवमेंट करी थी। मतलब 1857 से पहले का ये इंडिपेंडेंस का मूवमेंट था, उसके उपलक्ष्य में ये दिवस मनाया जाता है झारखंड में। अगला क्वेश्चन है ग्लोबल इंडिया एआई समिट 2024, तो ये समिट का नाम है। इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है ministry of electronics and information technology के द्वारा, मतलब ये चल रही है। अब ये कहाँ पे आयोजित हो रही है? तो इसका सही जवाब है न्यू दिल्ली। जब भी इस तरह की मिनिस्ट्री वाइज कॉन्फ्रेंस वगैरह होती हैं, मैं फिर से बता दूं, मैं कह रहा हूँ ज़्यादातर संभावना रहेगी कि वो न्यू दिल्ली में ही होगी। ज़्यादातर मैं कह रहा हूँ, हमेशा नहीं, ज़्यादातर, क्योंकि मिनिस्ट्रीज़ दिल्ली में ही है, तो इस तरह के जो भी समिट्स होते हैं, वर्कशॉप्स होते हैं, दिल्ली में ही होते हैं। अगर मिनिस्ट्रीज़ ऑर्गेनाइज ना करें तो ये बहुत सारी संभावना होती है, जैसे ये एआई समिट थी तो ये बेंगलुरु या हैदराबाद में होती, क्योंकि वो इंडिया के टेक हब्स हैं। आगे बढ़ते हैं। ये जो मैंने आपके कल सवाल पूछा है, कुछ बच्चों ने इसका जवाब दे रखा है cs shetty करके। तो चल्ला श्री निवासुलू शेट्टी, इनको बनाया गया है किसका चेयरमैन? तो ये बने हैं एसबीआई के चेयरमैन। बी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है। एसबीआई के मैंने आपको इससे पहले ही बता दिया था कि एसबीआई के जो चेयरमैन है दिनेश कुमार खारा, एक क्वेश्चन था जिसमें स्टार लगा रखा था मैंने कि वो अब रिटायर होने वाले हैं, उनके लिए जो खोज है शुरू हो चुकी है। तो ये एफएसआईबी ने इनको cs shetty को बनाया है एसबीआई का नया चेयरमैन। अच्छा, जो एसबीआई है उसमें तो चेयरमैन होते हैं, बाकी जो बैंक है उनमें चेयरमैन क्यों नहीं होते? एमडी सीईओ का पद ही क्यों होता है? पता होगा तो बताइएगा। आगे बढ़ते हैं। लिखा गया है for high value customer in rural and semi urban markets dash introduce union premier, premier branches. तो ये जो हाई वैल्यू कस्टमर, ध्यान रखिएगा हाई वैल्यू कस्टमर की बात हो रही है, कहाँ पे? रूरल एंड सेमी अर्बन। इसको शॉर्ट में क्या कहते हैं पता है? रूसू। बैंकिंग के टर्म में इसे रूसू कहते हैं। जैसे करंट एंड सेविंग अकाउंट को क्या कहा जाता है? कासा, तो ऐसे इसको रूसू कहा जाता है। तो इन्होंने यूनियन प्रीमियर करके ब्रांचेस ओपन करने के लिए ये प्रतिबद्ध हैं या फिर खोल रहे हैं। तो ये है Union Bank of India, C वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है। तो इन ब्रांचों में होगा क्या कि जो हाई वैल्यू कस्टमर है, मतलब जिनका डिपॉजिट ज़्यादा होगा, मतलब अच्छा उनका ट्रांजेक्शन होगा, तो वो अगर इसमें अकाउंट खुलवाएंगे तो उनको पर्सनल एक रिलेशनशिप मैनेजर दिया जाएगा। और जो भी जैसे प्राइवेट बैंकों में डिफरेंट सुविधाएं होती हैं, घर बैठे अकाउंट खोल देना और वो सब, वो सब यहाँ पे करने का प्रयास करेगा, मतलब एक स्विफ्ट बैंकिंग उनको उपलब्ध कराई जाएगी।
अगर हम बात करें मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ कौन है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की, तो ये हैं ए मनी मेखलाई। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है किसको अपॉइंट किया गया है सीबीडीटी का नया चेयरमैन? तो सीबीडीटी के नए चेयरमैन अपॉइंट किए गए हैं रवि अग्रवाल, आईआरएस ऑफिसर हैं ये, ए वाला ऑप्शन सही है। किसकी जगह लेंगे? नितिन गुप्ता की जगह ये लेने वाले हैं। अगला सवाल है George Russell of dash won the Australian Grand Prix, कि ऑस्ट्रेलियन जीपी जो हुई है उसको जॉर्ज रसेल ने जीता है, कौन सी कंपनी के हैं ये? तो ये हैं मर्सिडीज़ के। बी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है। अगला सवाल, according to World Bank India receive dash billion in remittance in 2023। तो इंडिया सबसे ज़्यादा रेमिटेंस रिसीव करने वाली कंट्री बनी है, मतलब इंडिया में होता ही है सबसे ज़्यादा रेमिटेंस रिसीव करना, करने को होता है। 2023 में भी इंडिया बनी है और इसको मिला है डॉलर 120 बिलियन का रेमिटेंस। रेमिटेंस समझते हैं क्या होता है? कि आप अगर विदेश में रह करके काम कर रहे हैं, वहाँ पैसा कमा रहे हैं और उस पैसे का कुछ भाग आप जब अपने देश में भेजते हैं तो उसको कहा जाता है रेमिटेंस। तो ये जो रेमिटेंस है ये 120 बिलियन डॉलर हो चुका है। और अगर हम बात करें कि इस रिपोर्ट में आज जो कहा गया है तो ये बताया गया है कि इंडिया की जो 2024 में रेमिटेंस होगी वो 124 बिलियन डॉलर होने वाली है, फॉरकास्ट किया गया है कि 3.7% की ग्रोथ के साथ। वहीं अगर सेकंड नंबर की बात करें तो मैक्सिको है 66 बिलियन डॉलर पे, अमेरिका के ठीक नीचे ही कंट्री है। तो सोचिए कि सेकंड और फर्स्ट के बीच में रेमिटेंस का कितना ज़्यादा अंतर है। चाइना की अगर हम बात करें तो 50 बिलियन डॉलर, फिलीपींस की बात करें 39 बिलियन डॉलर, पाकिस्तान है 27 बिलियन डॉलर की। तो ये टॉप 5 कंट्रीज हैं रेमिटेंस की। और अगर इंडिया की बात करें कि लार्जेस्ट सोर्स क्या रहा, कौन सी कंट्री से सबसे ज़्यादा रेमिटेंस प्राप्त हुआ, तो वो है यूनाइटेड स्टेट्स। और सेकंड नंबर पे है UAE, United Arab Emirates, second number पे आता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रखिए। अगला यहाँ पे हम बात करते हैं कुछ वन लाइनर्स की कि जापान ने एक earth observation, advance earth observation satellite launch करी जिसका नाम रखा है A L O S four, और ये अपने नए फ्लैगशिप रॉकेट एच थ्री से इसने लॉन्च करी। इंडिया को लेकर के तो है नहीं इसमें कुछ, ये जापान ने अपने ही देश के अर्थ ऑब्जर्वेशन और डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए लॉन्च करी है। लेकिन फिर भी जान करके रखिए कि कुछ ऐसी सैटेलाइट्स होती हैं जो विदेशी कंपनियां भी लॉन्च करें या देश लॉन्च करें, तो वो भी इंपॉर्टेंट होता है। एक और ये न्यूज है, थोड़ा साइंस एंड टेक से रिलेटेड न्यूज है, उतनी इंपॉर्टेंस अगर देखा जाए एग्जाम में तो नहीं रहती, लेकिन जान करके रखिए कि एक नया मेटल ऑक्साइड जो है नैनो कंपोजिट जो है वो डेवलप किया गया है। इसका काम क्या है, लिखा हुआ है it can help photo catalytic degradation of organic pollutants like dyes and pharmaceuticals and hence can be used as sustainable technology for cleaning up the environment. Environment से रिलेटेड था इसलिए ले लिया मैंने कि इन्वायरमेंट में मौजूद जो डाइज होती हैं या फिर जो फार्मास्यूटिकल्स के जो पॉल्यूटेंट्स होते हैं उनको क्लीन अप करने के लिए ये नया जो मेटल ऑक्साइड है नैनो कंपोजिट मटेरियल ये डेवलप किया गया है। ये फोटो कैटालिटिक डिग्रेडेशन करेगा। फोटो कैटालिटिक डिग्रेडेशन का मतलब कि सनलाइट की हेल्प से ये जो डाइज हैं पॉल्यूटेंट्स के रूप में हैं या फिर जो फार्मास्यूटिकल से जो पॉल्यूटेंट्स निकलते हैं, सनलाइट की हेल्प से ये उन्हें डिग्रेड कर देगा, मतलब उन्हें क्लीन कर देगा जहाँ पर भी होंगे। और ये क्या है, तो ये क्या है, nickel doped T I O two on fuller's earth N I T F, तो ये उसका नाम है। ज़्यादा डिटेल के लिए आप थोड़ा सर्च कर सकते हैं इसमें। आगे बढ़ते हैं, एक और न्यूज़ है, जैसे भी हमने देखा कि जो जनरल उपेंद्र द्विवेदी हैं इंडियन आर्मी के चीफ बने हैं, उसी में ये आते हैं lieutenant general N S Raja Subramani, जिनको बनाया गया vice chief of Indian army. तो ये भी आप याद रखिए, तो वाइस चीफ बने हैं और चीफ भी दोनों चेंज हुए हैं, आपको याद रखना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। आज हम बैंकिंग अवेयरनेस की न्यूज़ नहीं ले रहे हैं, तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और कमेंट करके आप जो मैंने क्वेश्चंस पूछे हैं, जैसे आज मैंने पूछा आपसे कि एसबीआई में ही चेयरमैन का पद क्यों होता है, बाकी बैंकों में क्यों नहीं होता है, क्या कुछ उसके लिए एलिजिबिलिटी है, अगर पता होगा तो बताइएगा कमेंट करके। बाकी मिलते हैं अगली क्लास में, और आपको अगर पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर लीजिए।